जी ये लिमिट का क्वेश्चन है, limit x approaches to minus one x minus one upon x plus two. तो जस्ट इसके अंदर हमने लिमिट अप्लाई करनी है, यानी माइनस वन जो है इसके अंदर आप पुट कर दें सिंपल। सो ये जब आएगा minus one minus one upon minus one plus two, ठीक है जी। तो नेक्स्ट आ जाएगा ये minus two upon minus upon one, तो ये आ जाएगा आपका आंसर आ जाएगा जी माइनस टू स्क्वायर रूट। ये हमारे पास पहला क्वेश्चन आ जाएगा। इसी का अगर हम दूसरा पार्ट देखें तो यहाँ पे भी आप ये माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव है, तो इसके अंदर जस्ट आप लिमिट पुट कर दें डायरेक्ट ही minus zero point five plus two, और यहाँ पे भी minus zero point five plus one, ये सिंपल लिमिट पुट कर दें। तो जब इसको करेंगे टू में से ये माइनस करेंगे तो ये वन पॉइंट फाइव आ जाएगा, इसको माइनस करेंगे तो ये ज़ीरो पॉइंट फाइव आ जाएगा, ठीक है जी। अच्छा, अब इसको देखें, यहाँ से भी पॉइंट पॉइंट है, वन पॉइंट फाइव को हम लिख सकते हैं फिफ्टीन ओवर टेन, और ज़ीरो पॉइंट फाइव को लिख सकते हैं फाइव अपॉन टेन, तो ये कैंसिल हो जाएगा। इसका मतलब क्या रहेगा फिफ्टीन ओवर फाइव, या डायरेक्ट हम कह लें कि पॉइंट से पॉइंट कैंसिल आउट हो गया, फिफ्टीन ओवर फाइव, और यहाँ से ये कैंसिल हो जाएगा तो थ्री रूट मेरे पास आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास थर्ड क्वेश्चन है इसी का जी। थर्ड क्वेश्चन में देखिए अगेन ये मेरे पास वन लिमिट दी हुई है, हमने जस्ट इसके अंदर वन लिमिट पुट करनी है, तो ये आ जाएगा one upon one plus one, फिर इसी तरह से one plus six upon one, और यहाँ पे आ जाएगा three minus one upon seven, तो ये आ जाएगा वन अपॉन टू, ये आ जाएगा सेवन अपॉन वन आ जाएगा, और ये टू अपॉन सेवन आ जाएगा। तो सेवन से सेवन कैंसिल आउट हो जाएगा, टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, तो वन इसका आंसर आ जाएगा। अच्छा, ये क्वेश्चन देखें, ये limit h approaches to zero है और डिनोमिनेटर में एच आ रहा है। अगर हम डायरेक्ट लिमिट पर पुट करेंगे तो ये अनडिफाइंड हो जाएगा, इनफाइनाइट आ जाएगा। तो फिर हमें क्या करना पड़ेगा, इसको डिफरेंट मेथड अडॉप्ट करना पड़ेगा। तो इसके लिए चूँकि रूट आ रहा है तो हमें इसको रैशनलाइज करना पड़ेगा। तो हम इसको रैशनलाइज करते हैं जी, limit h approaches to zero h square plus four h plus five minus root five आ गया अपॉन एच आ गया। अब जब रैशनलाइज करते हैं तो ये माइनस का साइन है तो प्लस के साथ हम इसको रैशनलाइज कर देंगे, तो मल्टीप्लाई भी और डिवाइड भी, h square plus four h plus five और माइनस रूट प्लस रूट आ जाएगा, और यही चीज़ हम डिनोमिनेटर में कर देंगे, plus four h plus five, और ये प्लस फाइव रूट में आ जाएगा। तो ये मेरे पास आ जाएगा जी क्वेश्चन।
अच्छा, अब इन, इनको हम डायरेक्ट क्या करेंगे, हम इनको मल्टीप्लाई कर लेते हैं। Limit h approaches to zero, इसको हम इसका ये स्क्वायर बन जाएगा, तो h square plus four h plus five, ये स्क्वायर बनेगा और रूट बन जाएगा, रूट के साथ स्क्वायर आएगा तो वो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ये आ जाएगी। और जब फाइव को फाइव से करेंगे तो ये भी रूट आएगा और रूट का स्क्वायर बन के कैंसिल आउट हो जाएगा, और डिनोमिनेटर में सेम आ जाएगा, एच आ जाएगा, और यहाँ पे h square plus four h plus five root में प्लस रूट फाइव आ जाएगा, तो ये मेरे पास आ जाएगा। अब यहाँ पे देखें ये कैंसिल आउट हो रहा है यहाँ से, ठीक है, और अगर हम न्यूमिनेटर में देखें यहाँ से एच कॉमन आ रहा है, तो मैं यहाँ से एच कॉमन ले लेता हूँ, क्या आएगा, limit h approaches to zero, तो यहाँ से मैं एच कॉमन ले लेता हूँ, तो ये पीछे रह जाएगा एच प्लस फोर, और डिनोमिनेटर में फिर वही वही वैल्यू आ जाएगी, क्या आएगी जी, h upon h square plus four h plus five root में आ जाएगी और प्लस फाइव आ जाएगा जी, प्लस रूट के अंदर फाइव आ जाएगा, तो ये मेरे पास आ जाएगा जी, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट देखें एच से एच भी कैंसिल हो जाएगा। अब आप इसमें ज़ीरो डायरेक्ट पुट करेंगे तो डिनोमिनेटर में हमारे पास अनडिफाइंड नहीं होगा। देखें अब इसमें डायरेक्ट लिमिट पुट करें ज़रा, इसके अंदर आप ज़ीरो पुट करेंगे, चलो इधर ही करते हैं जी, ज़ीरो पुट करेंगे तो ज़ीरो प्लस फोर हो जाएगा, अपॉन में ये भी ज़ीरो आ जाएगा, प्लस इसमें ज़ीरो पुट करेंगे तो ये भी टर्म ज़ीरो हो जाएगी, प्लस फाइव, और ये प्लस फाइव रूट रह जाएगा, ये ऐसे। तो ये मेरे पास क्या आंसर आ जाएगा, फोर आ गया और ये पीछे रह गया root five plus root five, तो ये रूट फाइव कितनी टाइम्स आ रहा है, टू टाइम्स आ रहा है, तो h upon four upon two root five, तो ये इससे कैंसिल हो जाएगा, तो मेरे पास आंसर क्या आ गया, two two upon root five, तो ये आंसर मेरे पास आ गया जी, इसका पहले का क्वेश्चन का आंसर आ गया। अब हम इसका दूसरा पार्ट करते हैं जी। देखें दूसरा पार्ट हमें दिया हुआ है, ये क्वेश्चन दिया हुआ है। इस क्वेश्चन को भी अगर हम देखेंगे तो इस क्वेश्चन में भी देखें डिनोमिनेटर के अंदर हमारे पास एच आ रहा है, तो हम डायरेक्ट लिमिट पुट करेंगे फिर ज़ीरो आ जाएगा, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसको अगेन रैशनलाइज करना पड़ेगा। दी हम इसको रैशनलाइज करते हैं, limit h approaches to zero root six minus five h square plus eleven h plus six upon में एच आ जाएगा, और इसको हम मल्टीप्लाई और डिवाइड कर देंगे प्लस के साइन के साथ, plus eleven h plus six आ जाएगा, और डिनोमिनेटर में भी ऐसे लिख देंगे।
Five h square plus eleven h plus six root में आ गया, ये आ गया जी, ठीक है जी। अच्छा, अब इसको आप मल्टीप्लाई सिंपल करें, limit h approaches to zero, six को सिक्स के साथ करेंगे तो ये स्केयर बनेगा और स्केयर रूट से कैंसिल हो जाएगा। सेम यहाँ पे भी ऐसे ही आएगा, फाइव एच स्केयर, लेकिन इस नेगेटिव की वजह से ये साइन इसके अंदर वाले चेंज हो जाएंगे, इलेवन एच माइनस सिक्स और अपॉन में आ जाएगा उसी तरह से एच आ जाएगा और रूट सिक्स आएगा plus five h square plus eleven h plus six root आ जाएगा। ये सिक्स से सिक्स कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है जी। अगेन इसमें से देखें ज़रा माइनस, अच्छा जी इसमें से हम माइनस एच कॉमन ले लेते हैं, limit h approaches to zero, minus h common ले लिया तो ये मेरे पास क्या आ गया, फाइव एच प्लस इलेवन आ गया और अपॉन में क्या आ गया, एच वैसे ही आ गया, root six plus five h square plus eleven h plus six, ये आ गया जी। यहाँ से एच से एच कैंसिल हो जाएगा तो फिर मेरे पास क्या आ जाएगा, देखें जी ज़रा यहाँ से, again limit h approaches to zero, ठीक है जी, और फिर मेरे पास रह गया जी minus five h plus eleven और अपॉन में रह गया root six plus five h square plus eleven h plus six. अब आप इसमें डायरेक्ट लिमिट पुट कर दें, देखें ये पुट करेंगे तो इसमें ज़ीरो पुट करेंगे तो ये तो ज़ीरो हो जाएगी और ये पीछे मेरे पास रह जाएगा इलेवन, अपॉन में सिक्स वैसे ही आ जाएगा, इसमें ज़ीरो पुट करेंगे तो ये ज़ीरो हो जाएगा टर्म, ये भी ज़ीरो हो जाएगी, तो मेरे पास क्या रह जाएगा, रूट सिक्स रह जाएगा। तो इसका मतलब minus eleven upon two root six answer आ जाएगा। तो ये था जी हमारा क्वेश्चन।